दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप जन्म प्रमाण पत्र कैसे बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर हम जन्म प्रमाण की बात करें तो आप दो तरीके से बना सकते हैं। पहला तो दोस्तों, आप ऑनलाइन अप्लाई करके घर बैठे खुद से अप्लाई करना होगा और अप्लाई करने के बाद दोस्तों आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं होगा। अब आप खुद से घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करके जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं। और दूसरा तरीका यह है दोस्तों कि आप ऑफलाइन यानी आप अपने ब्लॉक विजिट करके वहाँ से जो भी बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं उनका जन्म प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको जो है दोनों प्रोसेस बताने वाला हूँ। पहला तो आपको दोस्तों मैं बताऊंगा कि ऑनलाइन किस वेबसाइट से यहाँ पे जन्म प्रमाण पत्र के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा, और दूसरा जो है अगर आप ऑफलाइन जो है जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो वो किस तरीके से बनाएंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको जो है ऑफलाइन प्रोसेस बताऊंगा, लेकिन अगर आप ऑनलाइन जो है जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं उस पर आपको वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा दोस्तों, मैं एक जो है ऑनलाइन जन्म प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कैसे करेंगे उस पर मैं वीडियो ला दूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको ऑफलाइन प्रोसेस बताऊंगा। तो अगर आप ऑफलाइन प्रोसेस से जानना चाहते हैं कि जन्म प्रमाण पत्र कैसे बनाए तो उनके लिए बस वीडियो के अंत तक बने रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ऑनलाइन जो है जन्म प्रमाण पत्र के लिए आवेदन करना चाहते हैं घर बैठे खुद से, तो उनके लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आना होगा। इस वेबसाइट पे आने के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। या फिर दोस्तों आपको ब्राउजर में टाइप करना होगा C R S O R G I dot G O V dot in, ये लिख के आप जैसे ही सर्च करेंगे तो भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। और इस वेबसाइट पे आप जैसे ही आ जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन, यानी कि जन्म एंड मृत्यु प्रमाण पत्र यहाँ से आप बना सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी मेरे पास जो है यहाँ पे किसी का डाटा नहीं है और जो मैं आपको ऑफलाइन प्रोसेस बताने वाला हूँ उनका मैं ऑलरेडी जो है अप्लाई कर, करवा चुका हूँ, तो इसलिए दोस्तों अभी मेरे पास डाटा नहीं है, लेकिन जैसे ही डाटा आएगा तो मैं आपको ऑनलाइन प्रोसेस बताऊंगा कि अब आप खुद से घर बैठे जन्म प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कैसे करेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको ऑफलाइन प्रोसेस बताता हूं, लेकिन आप सबका कमेंट रहा तो बहुत जल्द ही मैं दोस्तों ऑनलाइन जो है किस तरह से आपको जन्म प्रमाण पत्र बनाना है उस पर वीडियो मैं ला दूंगा। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि अगर आपके बच्चे की उम्र पाँच वर्ष से ज़्यादा है तो आपको एक ये शपथ पत्र जो है सो कोर्ट से बनवाना होगा, लेकिन अगर आपके बच्चे का उम्र पाँच वर्ष से कम है तो आपको ये शपथ पत्र बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
तो दोस्तों इस वीडियो में जो प्रोसेस आपको बता रहा हूँ, उन बच्चे का जो है सो पाँच वर्ष से ज़्यादा उम्र है, इसलिए हमने ये कोर्ट से डेढ़ दो सौ रुपये मुझसे लिया गया है दोस्तों। और ये जो सो कोर्ट से हमने ये शपथ पत्र बनवाए हैं और बनवाने के बाद दोस्तों इनमें जो है एस डी ओ साहब से, उसके बाद सी ओ साहब से उनका जो सो सिग्नेचर एवं मोहर लगवाया जाता है। तो इस तरह से आप जो सो ये जो सो अगर आप पाँच पाँच वर्ष से ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं तो उनके लिए आपको एक कोर्ट से ये शपथ पत्र बनवा लेना है। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। अगर आप कोर्ट के आसपास जाएंगे और वहाँ पे उनसे जिक्र करेंगे तो आपसे कुछ पैसे लिया जाएगा और बहुत ही आसान तरीके से आपको ये बना के दे दिया जाएगा। उनके बाद दोस्तों देखिए वहीं से या फिर जो ब्लॉक होते हैं, ब्लॉक के आसपास जो दुकान सब होते हैं वहाँ से आपको एक जन्म प्रमाण पत्र का फॉर्म दे दिया जाएगा। तो इनमें कुछ बेसिक सा डिटेल्स भरते हुए आपको जो है ये जो है पूरे फॉर्म को भर लेना होगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जैसे उनके पिता का नाम, माता का नाम, बच्चे का नाम, तो ये सब फॉर्म को आपको भर लेना होगा। दोस्तों देखिए मैं इन वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म डाउनलोड करने का लिंक नहीं दूंगा, क्योंकि दोस्तों देखिए हर डिस्ट्रिक्ट में थोड़ा बहुत डिफरेंट जो सो फॉर्म होते हैं भरने के लिए, तो इसलिए मैं आपको फॉर्म का लिंक नहीं दूंगा। लेकिन आपके जो ब्लॉक है, ब्लॉक विजिट कीजिए, वहाँ पे जो आसपास दुकानदार सब होते हैं उनके पास मिल जाएगा आपको ये फॉर्म बहुत ही आसान तरीके से। तो आपको क्या करना है, इन फॉर्म को भर लेना है। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक जन्म प्रमाण पत्र आवेदन इनमें बताया भी गया है, जन्म प्रमाण पत्र आवेदन, उनका यहाँ पे जो सो नाम लिख दीजिए, बच्चे का नाम, बच्चे के पिता का नाम, उनका जन्म कहाँ हुआ, ये सब पूरा डिटेल्स भर लीजिए। बहुत ही आसान तरीका है। भरने के बाद दोस्तों देखिए आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या देना होगा। तो दोस्तों देखिए अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहले बच्चे का जो है यहाँ पे आपको प्रमाण पत्र देना होगा। आप बच्चे का जैसे मान लीजिए अगर उनका अस्पताल में जन्म हुआ है तो उनके पास तो जैसे ऑलरेडी उनका जो है जन्म प्रमाण पत्र बन जाएगा। लेकिन दोस्तों देखिए अगर उन बच्चे का घर पे जन्म हुआ है तो उनको जैसे सबसे पहले ये जो आपने कोर्ट से बनाया है ये आपको एक बना के देना होगा। उनके बाद दोस्तों उनके माता एवं पिता का आधार कार्ड जो सो यहाँ पे उनको देना होगा। उनके बाद दोस्तों उनके जो सो माता यानी पिता का जो सो उनका अगर राशन कार्ड बना है तो राशन कार्ड भी दे सकते हैं। और ये सब देने के बाद दोस्तों आपको जो सो आपके जो ब्लॉक होते हैं वहाँ पे आपको विजिट करना होगा। लेकिन ध्यान दें दोस्तों, आपका अगर बच्चे की उम्र पाँच वर्ष से ज़्यादा है तभी आपको ब्लॉक विजिट करना है। अगर आपके बच्चे की उम्र पाँच वर्ष से ज़्यादा है और सरकारी अस्पताल में जन्म लिया है तो उस बीच तो दोस्तों आप बहुत ही आसान तरीके से बनवा सकते हैं हॉस्पिटल से ही। लेकिन आप अगर आपके बच्चे के जो है सो जन्म घर पे हुआ है और पाँच वर्ष से ज़्यादा हो चुका है तो सबसे पहले आपको कोर्ट से एक जो है ये शपथ पत्र बनवाना होगा और ये फॉर्म भरना होगा। ये फॉर्म भरने के बाद दोस्तों आपको जो है सो ब्लॉक विजिट करना होगा। तो चलिए दोस्तों ब्लॉक क्यों विजिट करना होगा ये भी मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। तो सिंपली मैं दोस्तों यहाँ पे देखिए सर्व सर्विस प्लस की वेबसाइट पर आ चुका हूँ। तो दोस्तों मैं इनको जो है यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और सिंपली जो है हम बिहार सरकार की जो सर्विस प्लस वेबसाइट है उस पर आ जाता हूँ। तो इस तरह से हमने ई सर्विस बिहार लिख के सर्च कर दिया और इस पर हमने इस तरह से क्लिक कर दिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है एक एक करके नीचे आ जाना है। जी हाँ दोस्तों, आपको जैसे एक एक करके यहाँ पे चेक करते हुए आपको नीचे आ जाना है। तो मैं दोस्तों कुछ ज़्यादा ही नीचे आ गया हूँ, तो मैं इस तरह से फिर से पुनः ऊपर की तरफ जाता हूँ।
और ऊपर की तरफ आने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए योजना एवं विकास विभाग की सेवाएं, इस पर आपको क्लिक करना है। और इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए जन्म प्रमाण पत्र निर्गमन और मृत्यु प्रमाण पत्र निर्गमन। आपको क्या करना है दोस्तों, जन्म प्रमाण पत्र निर्गमन पे इस तरह से आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं कि available at block level RTPS counter. यह दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि available at block level RTPS counter, यानी कि दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई यहाँ से आप नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जन्म प्रमाण पत्र या मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो आपके जो ब्लॉक होते हैं और ब्लॉक में जो आरटीपीएस काउंटर होते हैं वहाँ पे जाइए और वहाँ से दोस्तों आप जो है इनको अप्लाई करा सकते हैं। और अप्लाई होने के बाद दोस्तों आपके कुछ दिनों के बाद आपका जन्म प्रमाण पत्र को जारी कर दिया जाएगा, जिन्हें आप ऑनलाइन भी डाउनलोड कर पाएंगे या फिर दोस्तों आपको बाय पोस्ट के माध्यम से आपको जन्म प्रमाण पत्र मिल जाएगा। लेकिन ज़्यादातर दोस्तों बाय पोस्ट के माध्यम से नहीं मिलता है, आपको ब्लॉक ही जाकर लाना होगा। तो दोस्तों अगर आप जो अपने बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं तो आप जो सो पूरा डॉक्यूमेंट इकट्ठा कर लीजिए, जमा कर लीजिए और उनके बाद जो सो आप अपने ब्लॉक विजिट कीजिए और वहाँ पे आरटीपीएस काउंटर होते हैं वहाँ से आप अप्लाई कराइए। अप्लाई होते ही दोस्तों आपका जो सो जन्म प्रमाण पत्र को जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों देखिए वीडियो में एंड करने से पहले मैं आपको यहाँ पे एक बार फिर से पुनः जानकारी देना चाहूँगा कि अगर आपको ऑनलाइन कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, घर पे खुद से बैठे हुए ऑनलाइन अप्लाई करके जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं। हालांकि उसमें थोड़ा बहुत जैसे कागजात जो होते हैं वो सब ज़्यादा लगते हैं, लेकिन आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं होगा। अगर आपके बच्चे की उम्र पाँच वर्ष से कम है या फिर ज़्यादा है उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके बच्चे अगर आप घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए आपको जो सो जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा, यानी कि इस वेबसाइट पे आके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा अगर आप ऑनलाइन बनाना चाहते हैं। लेकिन अगर आप ऑफलाइन बनाना चाहते हैं तो जो हमने अभी इस वीडियो में प्रोसेस बताया है उन प्रोसेस को फॉलो करके आप जो सो दोस्तों जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हैं। तो दोस्तों देखिए अभी मेरे पास डाटा नहीं था इसलिए मैं ऑनलाइन आपको जो है यहाँ पे आवेदन करके नहीं दिखा पाया, उसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि जितनी जल्द हो सके उतनी जल्द आ, मैं आपको एक ऑनलाइन घर बैठे जन्म प्रमाण पत्र के लिए कैसे अप्लाई करेंगे उस पर मैं वीडियो ज़रूर लाऊंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कन्फ्यूजन, कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।